हेलो, मेरा नाम ध्रुव पटेल है। अट्ठाईस मार्च 2019 को हमारी फ़्लाइट थी अहमदाबाद से चंडीगढ़ की। GoAir की फ़्लाइट थी जिसे मैंने बुक करवाया था गो आईबीबो से। उसमें हुआ ये कि जैसे ही लॉकडाउन की गवर्नमेंट की तरफ़ से गाइडलाइंस आई तो सब फ़्लाइट्स सस्पेंड कर दी गई थी उस वक्त। फिर हमारी सेम वे हमारी भी फ़्लाइट जो थी वो कैंसिल हो गई थी। उसके बाद आफ्टर सिक्स या सेवेंथ मंथ के बाद गवर्नमेंट की तरफ़ से एक और गाइडलाइंस आई कि जो भी लॉकडाउन की ड्यूरेशन में फ़्लाइट्स कैंसिल हुए थे या करवाए गए थे बाय एयरलाइन तो उसके पैसे रिफ़ंड पर्टिकुलर एयरलाइंस को अपने कस्टमर को फुल रिफ़ंड करना पड़ेगा। तो हुआ ये कि आ, हमने पहले GoAir को रिक्वेस्ट की कि ऐसी गाइडलाइन है सो आप हमें हमारे पैसे रिफ़ंड कर दो। आ, फिर GoAir से हमें ये रिप्लाई मिला कि हम आ, आपके पैसे रिफ़ंड कर रहे हैं। आपके पर्टिकुलर जो भी अकाउंट से ट्रांसफ़र किए हैं मतलब मतलब गो आईबीबो थ्रू हमने बुकिंग करवाया था सो गो आईबीबो के अकाउंट्स में वो सारे पैसे रिफ़ंड हो जाएँगे। फिर हमने ये किया कि गो आईबीबो से रिक्वेस्ट किया। वहाँ पे हमने रिफ़ंड की रिक्वेस्ट की ताकि हमें हमारे पैसे रिफ़ंड मिल जाए। पर रिफ़ंड करने के दो I think in ले फर्स्ट वीक ऑफ़ दिसंबर हमने रिक्वेस्ट किया था गो आईबीबो को। और उनकी तरफ़ से ये रिप्लाई आया था कि 24 से 25 दिसंबर तक आपको आपके पैसे जो भी रिफ़ंड है वो सब मिल जाएगा। पर हुआ यूँ कि दो महीने बीत गए उसके बाद। फ़ेब्रुआरी तक कुछ रिफ़ंड नहीं आया था। और उसके बाद जाके मैंने सी ई आर सी में कंप्लेन किया। सी ई आर सी में गो आईबीबो के ख़िलाफ़ कंप्लेन करने के बाद और दूसरा जो भी नोडल ऑफिसर वगैरह Go GoAir Goibibo and C E R C तीनों को मैंने लूप में रख के मेल्स वगैरह किया। तब जाके आ, हमें हमारे पैसे रिफ़ंड मिले। मतलब with help of C E R C I can make full refund successfully. So thank you C E R C.